नमस्कार दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूँ हमारे HDSI डिक्टेशन क्लब में आज हम दिपक प्रकासन से पेज नमबर 205 से अभ्यास नमबर 7 की डिक्टेशन लिखेंगे इस डिक्टेशन की गती 100 सब्द प्रती मिनिट रहेगी डिक्टेशन में काफी सारे सब्द धर्मिक स्थान से रिलेटेड हैं नेताओं के नाम हैं तारीख हैं इसलिए आप ध्यान से सुनें फुल कॉंसंट्रेट होकर लिखें और आउटलाइन्स को क्रियेट करने की कोशिस करें यदि आपको किसी भी प्रकार की समस्या का सामना करना पड़ता है या फिर कुछ और आप सुझाब देना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना सुझाब दे सकते हैं चलिए लिखते हैं डिक्टिशन लेडी लिखे अध्यक्ष महुदय हमारा विचार है की अयोध्या में धार्मिक इस्तान को अपवित्र करने की गटना के बाद पूरे रास्ट को तथा इस संसद को इस पस्ट सब्दों में धर्म निर्पेक्षता के प्रतिवचन वद्धता का संकल्प लेना चाहिए और इस बात का भी संकल्प करना चाहिए की हर हालत में देश की एकता तता अखंडता की रक्षा की जाएगी इस देश में एक गव्मीर इस्टि उत्पन हो गई है सांप्रदाइक आधार पर लोगों के बीच बिवाजन की समस्या खड़ी हो गई है हमारी चिंता इसलिए नहीं है की यह केवल एक मंदिर और मस्जिद का जगड़ा है बलकि हम इसलिए गंभीर रूप से चिंतित हैं एक राजनेतिक दल तथा इसके गनिस्ट सहयोगी संस्थाओं से किरिया कलापों के कारण इस देश में धर्म निर्पेक्षता के पावन सिद्धान्तों पर कुठारा घात हुआ है ऐसी परिस्थती में हम चाहते हैं कि इस देश की सभी धर्म निर्पेक्षता कतें मिलकर सांप्रदाइक ताके इस जहर का मुकाबला कर यह बहुत दुक की बात है कि अपने दल की और से बोलते हुए स्री अटल विहारी बाज पेई जी जैसे वरिस्थ राज नीतिग्य ने उस गंबीर घटना की निंदा नहीं की जिसके कारण दुनिया के समक्ष हमारे चेहरे पर कालिक पुत गई थी मैं बार बार यह प्रस्ण करता रहा हूं की ऐसी क्या जल्द वाजी थी की इस मंदिर का निर्मान च्छे तारीक को ही सुरू किया जाए इसके लिए उन्होंने बारता भंग कर दी आज तक मैं नहीं समझ पाया हूं की छे दिसंबर की तारीक क्यों निश्चित की गई थी प्रदान मंत्री ने इस बारे में चार महीने का समय लिया हमने इस बात पर अपनी आप्रशन्ता प्रकट की है की दो महीने यों ही बरबाद हो गए और इस दोरान समस्या के समधान के लिए कुछ नहीं किया गया परंतू किया भी क्यों नहीं गया लेकिन बात चीत सुरू हुई थी इसी बीच गिश्व हिंदू परिसद ने अचानक कार सेवा की तारीख गोसित कर दी जिसके परिनाम सरूप बात चीत का सिलसिला तूट गया उसके बाद लोगों को वहां ले जाने के सगन प्रयास किये गए जब उच्चतम न्याया लईने इस संबंध में इस पास्ट आदेस जारी किये तथा उन्हों ने इसका खुला उलं इसलिए हम कहते हैं कि प्रदान मंत्री ने गलती की है उन्होंने कारवाही करनी की थी लेकिन वह मस्जिद की रक्षा करने में बिलकुल असफल हो गए इसलिए हमने सुरू मैं मांग की थी कि उन्हें त्याग पत्र दे देना चाहिए क्योंकि किसी ना किसी को इसकी नेतिक जिम्मेदारी लेनी होगी परंतु इस समय हमारे समक्ष एक और गंबीर संकट उपस्थित हो गया है जो भारतिये जनता पार्टी तथा विश्व हिंदू परसद इत्यादी संगटनों की संयुक्त कारवाही के कारण ऐसी इस्थति उत्पर्ण हुई है इसलिए हम मांग कर रहे हैं कि सरकार की सब से पहली प्रात मिक्ता यह होनी चाहिए कि देश में विधी और व्यवस्था इस्तापित की जाए और ना सभी व्यक्तियों विसेश कर अल्प संख्यकों को उचतसर्न रक्षन प्रदान किया जाए यदि उस मस्जिद का निर्मान किया जाना है तो उस परिसर को उन संगटनों को दे दिया जाए जो मस्जिद का निर्मान करना चाहते हैं स्टॉप